दोस्तों, आप सभी जैसे जानते हैं कि अलसी खाना हमारे सेहत के लिए कितने फ़ायदेमंद होता है और इस सर्दी के मौसम में अलसी हम सबको ज़रूर खाना चाहिए। इससे ओमेगा थ्री होता है और ये हमारे शरीर को इम्यूनिटी बूस्ट भी करता है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे ये लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी बन होती है और इंस्टेंट बन भी जाती है। इसे बच्चे बड़े सभी को खिलाना चाहिए, जो हर साल हम इसी सीज़न में बनाया करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं अलसी के लड्डू। इसके लिए मैंने लिया है अलसी, जिसे तीसी भी कहा जाता है और इसे फ्लैक्सीड भी कहा जाता है, और इसे हमने लिया है 400 ग्राम। अब एक कढ़ाई को गर्म करेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे इसी तरह पाँच मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। जब अलसी थोड़ा-थोड़ा चटकने लग जाए, आपको आवाज़ भी आएगी, तब आप समझिए कि अलसी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। तब हम इसे निकाल के एक प्लेट में अलग करके रख लेंगे। अलसी हमारे अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब इसी तरह हम निकाल के प्लेट में रख लेंगे और उसी कढ़ाई में हम कुछ मखाने भी फ्राई करेंगे। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप चाहे तो नहीं भी ऐड कर सकते हैं, सिर्फ फ्लैक्सीड का ही लड्डू बना सकते हैं। मेरे पास मखाने थे तो मैंने इसे ऐड कर दिया है, ये बच्चों को ज़्यादा पसंद आती है। इसे भी मैंने दो मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लिया है। देखिए अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब जो फ्लैक्सीड हमने रोस्ट किए थे वो अब तक ठंडा हो चुका है। अब इसे हम अच्छे से पाउडर बना लेंगे। देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैंने इसका दरदरा पीस के पाउडर बना लिया है। अब मैंने मखाने को भी पाउडर बना लिया है। मखाने को भी इस तरह से ग्राइंड कर लेना है। और लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 300 ग्राम गुड़, और गुड़ को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लिया है। अब इसको हम कढ़ाई में मेल्ट करेंगे। गैस का फ्लेम को लो रखना है और इसी तरह चलाते हुए गुड़ को मेल्ट करना है। दो मिनट तक इसी तरह आप चलाते जब रहेंगे तो अच्छे से गुड़ मेल्ट भी हो जाएगी और गुड़ से हल्का हल्का झाग भी आने लगेगा। थोड़ा देर के बाद गुड़ का कलर भी चेंज हो जाएगा। गुड़ का कलर थोड़ा थोड़ा ब्राउन भी होने लगेगा। अब इसी स्टेज पर हम पाउडर को ऐड करेंगे। पहले मैंने मखाने का पाउडर ऐड किया है, अब इसी के साथ अलसी का पाउडर भी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, गुड़ का पाक होना बहुत ज़रूरी है।
तभी लड्डू अच्छे से बंधेगी। थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें पाउडर ऐड किया है। अब इस इस स्टेज पर गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। लड्डू का टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ कुछ खरबूजे के बीज भी ऐड किए हैं, जिसे हम मगज़ कहते हैं। इससे लड्डू का टेस्ट अच्छा आएगा, बच्चे खाना पसंद करते हैं। इसी तरह से मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक मिनट तक हल्का सा ठंडा होने देंगे, पूरी तरह ठंडा नहीं होने देना है। एक मिनट बाद हाथों को थोड़ा सा गीला करेंगे पानी से और मिक्सचर को हाथों में लेके इस तरह से लड्डू बना लेंगे। देखिए मैंने एक लड्डू बनाया है। इसी तरह से बाकी मिक्सचर का भी लड्डू बना लेना है। अगर फ्रेंड्स आपको ज़्यादा ही ड्राई लगे तो आप एक या दो चम्मच घी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इस लड्डू को बिना घी का बनाया है। आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं, इससे लड्डू का टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सभी लड्डू मैंने बना लिया है। अलसी लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और बच्चों को बहुत पसंद आता है। आप इस सर्दी भर ज़रूर बनाइए। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अच्छे लगे तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।